हाय फ्रेंड्स, ठाकुर इलेक्ट्रिकल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपको टाइप्स ऑफ फोर्स या फिर torque use in electrical measuring instrument, यानी कि हमारे विद्युत मापक यंत्र में यूज़ होने वाले टॉर्क या बल कौन-कौन से हैं। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में types of electrical measuring instrument के बारे में बताया था, तो इस वीडियो में आपको जो है उन मीटरों में यूज़ होने वाले बल के बारे में बताऊंगा कि उसमें कौन-कौन से जो है फोर्स लगती है जो है रीडिंग बताने के लिए। तो इसमें जो पहला टॉर्क लगता है वो है deflecting torque, दूसरा है controlling torque और तीसरा है damping torque. तो ये क्या-क्या होते हैं इनके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। ये मैंने यहाँ पे एक उदाहरण के तौर पर मीटर बनाया है समझने के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं deflecting torque की। इसमें मैं आपको बता दूं, ये एक हमने कॉइल बनाई है, ये परमानेंट मैग्नेट है, नॉर्थ साउथ पोल, ये हमारी स्केल है और ये पॉइंटर है। तो deflecting torque क्या होता है? deflecting torque होता है किसी भी मीटर में लगने वाला वह बल जो कि पॉइंटर को डिफ्लेक्ट करता है। यानी कि पहले तो हमारा पॉइंटर, ये हमारा पॉइंटर है, ये पहले हमारा यहाँ पे ज़ीरो पे होगा। तो जैसे ही हम इसमें कॉयल में यहाँ पे सप्लाई देंगे, जो भी हमारा ये मीटर है, करंट एम्पियर मीटर, जैसे कि आपको पता है कि करंट नापने के लिए एम्पियर मीटर होता है, वोल्टेज नापने के लिए वोल्ट मीटर होता है। तो जितने भी हमारे इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट होंगे उनमें ये बल जो है वर्क करते हैं। इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जिनमें हमारे को रीडिंग जो है पॉइंटर और स्केल के माध्यम से मिलती है। जैसे कि एम्पियर मीटर हो गए, वोल्ट मीटर हो गए, तो वो सारे इंडिकेटिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट में आते हैं। तो deflecting torque क्या होता है कि ऐसा टॉर्क जो हमारे पॉइंटर को डिफ्लेक्ट करता है अपनी स्थिति से, यानी कि ज़ीरो से आगे की ओर डिफ्लेक्ट करेगा। तो वो डिफ्लेक्शन मतलब किस पे डिपेंड करेगी, जिस हिसाब से हमने इसमें सप्लाई दी है। हमने करंट नापना है तो कितना करंट ये जो हमारा लोड है वो कितना करंट ले रहा है, उस हिसाब से ये deflecting torque इसमें वर्क करेगा। deflecting torque जो है इलेक्ट्रोमैग्नेट पे वर्क करता है, मतलब मैग्नेट के प्रभाव से ये डिफ्लेक्ट करती है नीडल यहाँ से। जैसे ही हम इसमें कॉयल में सप्लाई देंगे तो कॉयल में मैग्नेट बनेगा और बाहर से पहले ही परमानेंट मैग्नेट लगा हुआ है, तो इसमें जो हमारी कॉयल है उसमें भी मैग्नेट बनेगा। मैग्नेट बनने से पोल बनेंगे, पोल से क्या होगा, या तो अट्रैक्शन होगी या फिर रिपल्शन होगी, जिसके कारण हमारी जो नीडल है वो डिफ्लेक्ट होगी यहाँ से।
तो जो मीटर में हमारे को डिफ्लेक्शन प्राप्त होती है, वो होती है मैग्नेटिक इफ़ेक्ट के कारण। और डिफ्लेक्टिंग deflecting torque होता क्या है? जो ऐसा बल जो हमारे पॉइंटर को डिफ्लेक्ट करे, उसको deflecting torque कहते हैं। ये तो हो गया deflecting torque. तो उसके बाद दूसरा आता है controlling torque. मीटर में controlling torque का होना भी बहुत आवश्यक है। अगर मीटर में controlling torque नहीं होगा तो deflecting torque की वजह से जो हमारा पॉइंटर है वो कभी मतलब रुकेगा ही नहीं, वो सीधा ही आगे चलता जाएगा और हमारा पॉइंटर टूट भी सकता है उस तरह से। इसीलिए मीटर में इन तीनों टॉर्क का होना बहुत ज़रूरी है। तो controlling torque की बात कर लेते हैं। controlling torque क्या होता है? तो controlling torque वह टॉर्क होता है जो हमारे deflecting torque की वजह से जो हमारा पॉइंटर डिफ्लेक्ट हुआ था उसको कंट्रोल करने के लिए, एक निश्चित पॉइंट पे उसको कंट्रोल करने के लिए। और जैसे ही हमारा deflecting torque ख़त्म होता है तो पॉइंटर को अपनी जगह वापस भेजने के लिए controlling torque का ही यूज़ किया जाता है। आपने देखा होगा कभी भी किसी मीटर को चलाते समय जब उसमें सप्लाई देंगे तो वो रीडिंग बताता है डिफ्लेक्ट होके, तो जैसे ही हम उसमें सप्लाई ऑफ करेंगे तो वो पॉइंटर वापस अपनी जगह पे आ जाता है। तो पॉइंटर अपनी जगह पे वापस किस कारण आता है? controlling torque की वजह से। और वह पॉइंटर अपनी जगह से डिफ्लेक्ट होके आगे स्केल पे रुकता है controlling torque की वजह से, और वापस भी जैसे ही हम सप्लाई ऑफ करेंगे यानी कि deflecting torque हमारा ख़त्म होगा तो जो पॉइंटर है वो वापस भी controlling torque की वजह से ही अपनी कंडीशन में आता है। तो ये controlling torque के दो कार्य होते हैं इसमें। एक तो हमारे पॉइंटर को पहले स्केल पे कंट्रोल करना, आगे deflecting torque को, मतलब जहाँ तक हमारा जिस हिसाब से हमने मीटर में लोड लगाया है, यानी कि हमारा जो लोड है वो कितना एम्पियर करंट लेगा, उस हिसाब से हमारा जो controlling torque है वो हमारे पॉइंटर को स्केल पे कंट्रोल करेगा। और deflecting torque के ख़त्म होने पर दूसरा कार्य है deflecting torque के ख़त्म होने पर हमारे पॉइंटर को वापस उसी कंडीशन में भेज देना। तो controlling torque के ना होने के दो डिसएडवांटेज, एक तो हमारा जो पॉइंटर है वो सीधा ही आगे चलता रहेगा अगर controlling torque ना हो, और पॉइंटर आगे जाके टूट भी सकता है। और दूसरा जो हमारा पॉइंटर है वो आगे से वापस नहीं आएगा। जैसे ही हमारा पॉइंटर यहाँ से डिफ्लेक्ट होगा, मान लीजिए अगर यहाँ पे रुक भी गया, हमने सप्लाई ऑफ कर दी तो पॉइंटर यहाँ पे रुक जाएगा और यहाँ से पॉइंटर फिर वापस नहीं आएगा क्योंकि उसमें controlling torque है ही नहीं। तो controlling torque इसमें बहुत ज़रूरी होता है। ज़रूरी तो तीनों टॉर्क होते हैं, लेकिन controlling torque भी उतना ही इम्पोर्टेंट है जितने कि deflecting torque और damping torque.
जो controlling torque है वो हमारे को दो विधियों से प्राप्त होता है। controlling torque प्राप्त करने के लिए दो विधियाँ होती है, एक होती है स्प्रिंग कंट्रोल, एक होता है ग्रेविटी कंट्रोल मेथड। तो जो स्प्रिंग कंट्रोल और ग्रेविटी कंट्रोल मेथड है, इनके ऊपर मैं नेक्स्ट एक वीडियो बनाऊंगा, तो आप पहले ये वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद में नेक्स्ट वीडियो जो है controlling torque के मतलब किस मतलब कितने प्रकार है controlling torque को प्राप्त करने के लिए कितनी विधियाँ हैं। तो मैंने आपको बताया स्प्रिंग कंट्रोल और ग्रेविटी कंट्रोल दो मेथड है controlling torque को प्राप्त करने के, उनके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। और मैं एक बात आपको इसमें बता देता हूँ कि जो controlling torque है वो हमेशा जो है deflecting torque के उल्टी दिशा में वर्क करता है, क्योंकि कंट्रोल आप देख सकते हैं deflecting torque तो पॉइंटर को यहाँ से डिफ्लेक्ट करेगा आगे की ओर, लेकिन जो controlling torque है वो आगे से पॉइंटर को पीछे की ओर धकेलेगा। जब हम इसमें सप्लाई बंद कर देते हैं मीटर में, यानी कि deflecting torque सप्लाई बंद होते ही बंद हो जाएगा, तो जो controlling torque है वो पॉइंटर को वापस अपनी कंडीशन में लेकर आएगा। तो controlling torque deflecting torque के ऑपोजिट वर्क करता है। तो अब बात करते हैं damping torque की। damping torque क्या होता है? जब किसी मीटर में दो प्रकार के बल कार्य करते हैं, दो प्रकार के टॉर्क कार्य करते हैं, तो उस पॉइंटर में जो है डिफ्लेक्शन होगी। उस डिफ्लेक्शन को ख़त्म करने के लिए जो है damping torque का यूज़ किया जाता है। यानी कि जब हम इसमें मीटर में deflecting torque यूज़ करेंगे, पॉइंटर भागेगा आगे, उसके बाद controlling torque लगेगा, वो पॉइंटर को पीछे की ओर धकेलेगा, तो जो पॉइंटर है वो कुछ इस तरह से डिफ्लेक्ट करेगा, अपनी जगह पे थोड़ा हिलेगा इस तरह से। तो उस डिफ्लेक्शन को यानी कि उस हिलन को कम करने के लिए जो है damping torque का यूज़ किया जाता है। तो जो हमारा damping torque है उसको प्राप्त करने की दो तीन विधियाँ होती है। एक होती है एयर डैम्पिंग, एक होती है एडी करंट डैम्पिंग, एक होती है फ्लूइड फ्रिक्शन डैम्पिंग। तो इन तीनों डैम्पिंग जो ये damping torque प्राप्त करने के तीन मेथड है, इनको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो में आप सिर्फ damping torque के बारे में ही समझेंगे कि damping torque क्या होता है। जैसे मैंने आपको अभी बताया कि damping torque क्या होता है कि जब हमारे मीटर में दो प्रकार के बल कार्य करेंगे तो क्या होगा कि जो हमारा पॉइंटर है वो इस तरह से डिफ्लेक्ट यानी कि कंपन करेगा, एक जगह पे नहीं टिकेगा। तो पॉइंटर को बिल्कुल स्थिर एक जगह पे कंट्रोल करने के लिए जो है damping torque का यूज़ किया जाता है। तो ये थे आज का जो हमारा टॉपिक था Electrical मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में यूज़ होने वाले टॉर्क। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, जिससे कि आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। जो नेक्स्ट वीडियो है मैं आपको controlling torque और damping torque के ऊपर लेकर आऊँगा। दो प्रकार के होते हैं controlling torque जो प्राप्त करने की विधि है वो दो विधियाँ हैं, और damping torque प्राप्त करने की तीन विधियाँ हैं।
damping torque को प्राप्त करने के लिए विधि है air damping, eddy current damping और फ्लूइड फ्रिक्शन डैम्पिंग। और controlling torque जो है वो स्प्रिंग कंट्रोल और ग्रेविटी कंट्रोल से प्राप्त होता है। तो इन मेथड को मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video.